लोग इसका 3rd number देखते हैं, 3rd number में देखिए, nth term दिया हुआ है, 6 minus का n, तो हम लोग यहाँ पे 1st term निकालते हैं, 6 minus का 1, 5, 2nd term निकालते हैं, 6 minus का 2, 4, 3rd term क्या हो जाएगा, 6 minus का 3, 3, और 4th term क्या हो जाएगा, 6 minus का 4, यानि 2, तो काफी है इतना ही, तो हमारा जो sequence होगा, हो जाएगा, तो हमें इसे common difference निकालके देखेंगे, a2 minus का a1, और फिर a3 minus का a2, तो देखिए, क्या हो जाएगा, यहाँ पर, d equal to में, आपका आजाएगा, 4 minus का 5, यानि minus 1, और यहाँ पर देखिए, आपका आजाएगा, d equal to में, कितना जाएगा, तो 3 minus का 4, यानि minus 1, दोन धो जाएगा, थाएगा जाएगा……